जय हिंद साथियों। तो SSC GD कांस्टेबल की आंसर की जारी हो चुकी है। तो अब बहुत सारे अभ्यर्थी कट ऑफ के बारे में पूछेंगे, कट ऑफ कितना जाएगा, क्योंकि सभी आंसर की का लेकर क्या करेंगे, वो तो यही चाहेंगे कि उनका सिलेक्शन हो पाएगा या फिर नहीं। तो इसलिए आप लोग नंबर के लिए परेशान होंगे। अब आप लोगों को अपने स्कोर भी पता चल गए होंगे कि कितने रॉ स्कोर बने हैं। और देखिए, अभी आपको यूट्यूब पर बहुत सारा वीडियो भी शायद देखने को मिलेगा कि इतना जाएगा कट ऑफ, उतना जाएगा कट ऑफ, किंतु Real Data आपको केवल Rank IQ पर मिलेगा। किसी गूगल फॉर्म में भी कोई Real Data नहीं ले सकता। यहाँ पर Real Data क्यों लिया जाता है? क्योंकि यहाँ पर कुछ ऐसा नहीं फिल कराया जाता कि आप अपने मन से बताइए। यहाँ पर डायरेक्ट कैंडिडेट अपनी आंसर की सबमिट करते हैं। आंसर की का जो लिंक होता है, यहाँ पर अगर आप सबमिट करेंगे तो ये आपका पूरा स्कोर ऑटोमेटिक कैलकुलेट कर देगा, आपका पीडीएफ रीड करके कि आपका जो है कितने क्वेश्चन सही हुए, कितने गलत हुए, निगेटिव कितनी है, आपके कितने राय स्कोर बन रहे हैं और नॉर्मलाइज होकर आपके कितने स्कोर बने हैं। क्योंकि नॉर्मलाइजेशन का भी अच्छा खासा खेल होता है। अभी जिसके ज़्यादा है अगर उसकी शिफ्ट आसान होगी तो उसे कुछ फ़ायदा नहीं होने वाला है, तो उसका भी जो है अभी आप लोग राय स्कोर से परेशान ना होइए। तो अभी देखिए कट ऑफ के बारे में अगर आपको एक अंदाज़ा लेना होगा तो आप यहाँ पर आइएगा और ज़्यादा से ज़्यादा अभ्यर्थी यहाँ पर जो है अपना सबमिट करेंगे आंसर की, तो ये बिल्कुल सटीक डेटा बता पाएगा। क्योंकि जितने अभ्यर्थी यहाँ पर होंगे उतना ही हम सटीक कट ऑफ अर्थात सटीक डेटा आपको पता चल पाएगा, क्योंकि यहाँ पर सभी रियल अभ्यर्थी होते हैं। ये पिछली बार के अकॉर्डिंग मैं आपको बता रहा हूँ, क्योंकि पिछली बार मैं खुद सेलेक्ट हुआ था, तो इस डेटा के अकॉर्डिंग इसमें जितना भी एवरेज था उससे कितना ज़्यादा कट ऑफ जाता है, तो वो सब कुछ मुझे एक एनालिसिस पता है प्रीवियस ईयर के अकॉर्डिंग, तो वो मैं आपको बताने की कोशिश करूँगा। जब यहाँ पर बिल्कुल Real Data आ जाएगा तो मैं आपको बताऊँगा कितना कट ऑफ जा सकता है। क्योंकि अगर आप लोग एग्जाम के रिव्यू में देखते होंगे तो उस टाइम तो सभी कहते हैं कि मेरे पचहत्तर सही है, मेरे अस्सी सही है, सत्तर सही है। आंसर की आने के बाद सभी साठ तक ही घूमते हैं। तो अभी कितना कट ऑफ जाएगा उसको लेकर आप परेशान ना होइए। कल तक मैं आपको बिल्कुल सटीक वीडियो बना दूंगा कि कितना कट ऑफ जाएगा। अभी मैं खुद कुछ एनालिसिस कर रहा हूँ प्रीवियस ईयर के अकॉर्डिंग, सब कुछ यहाँ पर पता कर रहा हूँ कि हर एक स्टेट का कितना जा सकता है। क्योंकि अगर जल्दबाजी में आप लोग कट ऑफ जानना चाहते हैं तो आप सटीक कट ऑफ नहीं पता कर पाएंगे। और प्रीवियस ईयर आप लोगों ने अभी पिछली वैकेंसी दिल्ली पुलिस में भी देखा होगा, बिल्कुल सही कट ऑफ जो हमने बताया था एक्यूरेट उतना ही गया। तो उसी बेस पर जो भी एक सटीक डेटा हो सकता है उसी के बेस पर हम आपको बताने की कोशिश करेंगे। और आप लोग सभी जो है Rank IQ पर अपना स्कोर ज़रूर चेक कीजिएगा। इसका लिंक मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। और ये नॉर्मलाइजेशन भी बिल्कुल एक्यूरेट बताता है, पिछली बार जितना बताया था उतना ही मुझे नॉर्मलाइजेशन मिला था। तो अभी यहाँ पर आप चेक कर सकते हैं, इसका डायरेक्ट लिंक मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। हालांकि अभी इस पर ट्रैफिक ज़्यादा हो गया है क्योंकि सभी अभ्यर्थी जिनके अच्छे नंबर होते हैं वो यहाँ पर अपना रैंक ज़रूर चेक करता है। तो यहाँ पर अभी आप भी अपना रैंक चेक कर सकते हैं, यहाँ पर रैंक भी बताएगा। बाकी अगर अभी आप पूछ रहे हैं कि कितना जा सकता है, आप बहुत बेचैन है, तो देखिए प्लस फाइव नंबर पिछली बार जितना आपके स्टेट में, जितना आपके कैटेगरी में पिछली बार फिजिकल के लिए गया था, प्लस फाइव तक, इससे ज़्यादा नहीं जाएगा। प्लस फाइव मार्क्स, ये क्वेश्चंस नहीं मार्क्स, इतने मार्क्स अगर आपके प्लस है तो ज़रूर आपका फिजिकल का कॉलिंग आएगा। बाकी सटीक डेटा मैं आपको कल तक बता दूंगा कितना कट ऑफ हर एक स्टेट का किस रेंज के बीच होने वाला है।
तो अभी आप लोग यहाँ पर आंसर की ज़रूर चेक कीजिएगा, यहाँ पर सबमिट करके इसका लिंक मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। इस पर चेक कैसे करना है, देखिए यहाँ पर जब आप आएंगे, यहाँ पर मैं आंसर की वाले सेक्शन में जाता हूँ। यहाँ पर जैसे आप जाएंगे इस तरीके से ऑप्शन आएगा, यहाँ पर आपका आंसर की डाउनलोड करने का ऑप्शन मिलेगा, यहाँ पर आपको मिल जाएगा ऑप्शन। इस पर आप क्लिक करेंगे, इस पर जैसे आप क्लिक करेंगे तो आपके आंसर की इस तरीके से ओपन होके आ जाएगी। यहाँ पर देखिए कुछ कैंडिडेट जो कि असम से हैं, तो यहाँ पर मैं ओवरऑल आपको एवरेज दिखा रहा हूँ, बता रहा हूँ कि कैसे आप चेक कर सकते हैं। अब यहाँ पर आने के बाद आपको कुछ नहीं करना है, यहाँ पर ये जो लिंक ऊपर दिख रहा है इसी को आपको कॉपी कर लेना है। यहाँ पर देखिए इस तरीके से आप इसे कॉपी कर लेंगे। तो यहाँ पर देखिए जैसे आप वेबसाइट पर क्लिक करेंगे तो ये Rank IQ का यहाँ पर वेबसाइट ओपन होके आ जाएगा। अब यहाँ पर आने के बाद जो अभी आपने लिंक कॉपी किया था, क्योंकि यहाँ पर सभी का रियल आंसर की सबमिट होता है, तो यहाँ से आपको कट ऑफ का भी अंदाज़ा लग जाता है और एवरेज कितना रहा वो भी आपको पता चल जाता है। तो यहाँ पर आने के बाद जो अभी आपने यूआरएल कॉपी किया था, यहाँ पर हमने आपको बताया था कि लिंक कॉपी करने के बाद आप इसे कॉपी कर लीजिए, तो वहाँ पर जो आपने कॉपी किया था यहाँ पर पेस्ट कर देना है। यहाँ पर आकर पेस्ट करेंगे, यहाँ से जो भी आपकी कैटेगरी होगी उसे सेलेक्ट करेंगे, यहाँ से जो भी आपका स्टेट होगा वो सेलेक्ट कर लेंगे। यहाँ पर जो है आप कोई एक रैंडम पासवर्ड डाल दीजिए, क्योंकि ये लॉगिन करने के काम में आता है। जैसे एक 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 आप चार पाँच बार जो भी हो इसे आप डाल दीजिए। उसके बाद यहाँ से सबमिट करेंगे। अब जैसे आप सबमिट करेंगे तो आपका स्कोर पूरा ओपन होके आ जाएगा। हालांकि अभी यहाँ पर एरर शो कर रहा है कि इस पर भी ट्रैफिक आ गया, बहुत सारे अभ्यर्थी इस पर ट्रस्ट करते हैं, तो सभी यहाँ पर अपना चेक करते हैं। मैक्सिमम जितने भी लोग अच्छे स्कोर करते हैं सभी यहाँ पर चेक करते हैं। तो यहाँ पर आपका जो है यहाँ पर पूरा स्कोर दिखा देगा इस तरीके से कि आपके टोटल कितने रॉ स्कोर बने, उसके बाद नॉर्मलाइज स्कोर कितने बने। हालांकि नॉर्मलाइजेशन ये एक से दो दिन बाद दिखाता है, किंतु यहाँ पर ये ऑटोमेटिक कैलकुलेट कर देगा कि आपने कितने अटेम्प्ट किए थे, कितना आपका सही हुआ, कितना गलत हुआ। तो अभी थोड़ा सा यहाँ पर प्रोसेसिंग ले रहा है, किंतु आप इसी तरीके से चेक करेंगे तो आ जाएगा। यहाँ पर पूरा लिख के ऑटोमेटिक ये बता देगा, केवल लिंक आप इसे दे देंगे, ये बता देगा आपके कितने स्कोर बने हैं और Normalisation Score भी बता देगा। तो इस तरीके से आप जो है अपना लिंक यहाँ पर सबमिट करके चेक कर सकते हैं। बाकी आगे का जो कुछ भी अपडेट आएगा इन्फॉर्म कर देंगे। कट ऑफ का हमने मोटा आइडिया बता दिया, बाकी कल तक बिल्कुल डिटेल्स में बता देंगे। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय।